हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK pharmacy पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर किसी व्यक्ति को 8 से 9 घंटा ज़बरदस्त नींद लेनी है तो उसके लिए कौन सी गोली लेनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये काफ़ी ज़्यादा हाई पावर की tablet है। इसको खाने से व्यक्ति को 6 से 8 घंटे तक व्यक्ति बेहोशी हालत में सोता है। इसको खिलाने से पहले काफ़ी सावधानी बरतें। काफ़ी लोग इस tablet को खिलाकर काफ़ी ज़्यादा गलत करते हैं। इस tablet का मिसयूज़ ना करें। यह tablet एक मेडिसिन है, इसको मेडिसिन की तरह ही यूज़ करें। इस tablet को डॉक्टर की सलाह पर ही दी जाती है। डॉक्टर की सलाह लेना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए आपको बताता हूँ इस tablet के बारे में। ये tablet 81 नाम से आती है। ये 2 mg की tablet है, 1 mg में भी आती है। ये 2 mg tablet है। ये काफ़ी ज़्यादा हाई पावर की tablet है। ये tablet बेसिकली 2 mg और 0.5 mg में भी आती है और 1 mg में भी आती है। लेकिन आप देख रहे हैं ये 2 mg की tablet है। इसी से आप अंदाज़ा लगा लीजिए ये tablet कितनी ज़्यादा हाई पावर की हो सकती है। ऐसा समझिए कि इस tablet को खिलाने के बाद व्यक्ति 6 से 8 घंटा तक होश ही नहीं रहता है। इस tablet को चोरी छुपके खाने में मिलाकर खिला देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। यह tablet मार्केट में आपको लगभग 3 से 4 रुपये में मिल। इस tablet में lorazepam फार्मूला मिला होता है। ये एनआरएक्स tablet है, नारकोटिक tablet है, बिना डॉक्टर की सलाह नहीं मिलती है।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, ताकि ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी आपके मोबाइल पर सबसे पहले आता रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।